प्यारे बच्चों, इंतहा पसंदी और रवायती जंगों में बड़ा ही फ़र्क होता है। इस फ़र्क को हम ज़ैल के नुकात के ज़रिए से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो हम रवायती जंगों के बारे में कुछ नुकात का मुताला करेंगे। रवायती जंग जंगें इस किस्म की लड़ाई में या जंगों में दो या दो से ज़्यादा ममालिक मिलकर इस लड़ाई को लड़ते हैं। इस किस्म की लड़ाई में मुल्क की जुग़राफ़ियाई सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत होती है। यानी ये जो लड़ाई होती है ख़ास तौर से मुल्क की जुग़राफ़ियाई सरहदों के लिए ही ये लड़ाई लड़ी जाती है। इसमें इन सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी होता है। ऐसी लड़ाइयों में मुल्क की सरहद गैर महफूज होती है। यानी रवायती जो जंग होती है, मिसाल के तौर पर यानी पाकिस्तान और भारत, ये जो दो हमारे मुल्क हैं, जो पड़ोसी मुल्क हमारा पाकिस्तान है, तो ऐसी ही लड़ाई यानी भारत और पाकिस्तान के दरमियान होती है, जहाँ पर सरहदों को लेकर तनाव हमें नज़र आता है और दोनों ही मुल्क अपनी अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए जान की बाजी तक लगा देते हैं। तो प्यारे बच्चों, रवायती जंग में इन जंगों का भी शुमार होता है। ऐसी लड़ाइयों में मुल्क की सरहद गैर महफूज होती है। प्यारे बच्चों, अब इसी तरह इंतहा पसंदी यानी दहशत गर्दी के फ़र्क को समझने के लिए हम ज़ैल के नुकात का मुताला करेंगे। नंबर एक, दहशत गर्द दुनिया के किसी भी कोने से किसी भी मुल्क में दहशत बरपा कर सकते हैं। यानी ये एक मुल्क तक महदूद नहीं है, बल्कि दहशत गर्द जो फ़िरका है, ये जो फ़िरका वरानियत है, ये दुनिया के किसी भी मुल्क से दुनिया के किसी भी मुल्क पर हमला कर सकते हैं, वहाँ के माहौल को ख़राब कर सकते हैं, वहाँ के तवाज़ुन को बिगाड़ सकते हैं। इनका मकसद जुग़राफ़ियाई सरहदों को नुकसान पहुँचाना नहीं होता। तो इंतहा पसंदी यानी दहशत गर्दी का मामला थोड़ा सा अलहदा है। ये मुल्क की सरहदों को नुकसान नहीं पहुँचाते हैं, बल्कि मुल्क के अंदर फ़ितना व फसाद, तशद्दुद, लड़ाई झगड़ा कर कर वहाँ के माहौल को ख़राब करने की कोशिश की जाती है।
दहशतगर्दी का मकसद हुकूमत को चैलेंज करना होता है। प्यारे बच्चों, दहशतगर्दी का एक ख़ास मकसद है कि किसी भी जहाँ की मुल्क पर ये हमला करते हैं, उस मुल्क की हुकूमत को ये चैलेंज करते हैं। यानी वहाँ की जो जमहूरी तर्ज की हुकूमत है या जहाँ कहीं किसी मुल्क पर बादशाही हुकूमत है, तो उस हुकूमत के ख़िलाफ़ ये तशद्दुद भरी आवाज़ उठाते हैं ताकि वहाँ के हुकूमत के जो फ़राइज़ है, उनको जो हुकूक मिलना चाहिए, उनकी पामाली हो जाए। इस मकसद के तहत दहशतगर्द लोग मिलकर ये मंसूबा बनाते हैं। इसमें अगला नुक्ता है प्यारे बच्चों, ये ख़ारिजी सलामती के साथ दाखिली सलामती के लिए भी ख़तरा होता है। यानी जिस तरीके से ये ख़ारिजी यानी बैरून अक़वामी सतह पर या मुल्क से बाहरी मामलात के लिए जो ख़तरा होता है, इसी तरह ये हमारे मुल्क के दाखिली मामलात के लिए और वहाँ की अमन सलामती के लिए भी ख़तरा होता है।